हिमाचल प्रदेश में अगर हम चुनावों की बात करें और खास वर से चुनाप्रचार की बात करें तो बड़ा बड़े लाव लशकर में प्रत्याशी चुनाप्रचार करते हो आपको नहीं दिखाई देंगे क्योंकि पहाडी इलाका है दुर्गम क्षेत्रों में भी लोग जाते हैं शिमला में मौझूद है और शिमला की जंग इस वार बहुत दल्चस्पर आप देख सकते हैं मेरे ठीक सामने भारतिये जनता पार्टी के जो प्रत्याशी है शिमला शहर से सुरेश भारतवाज वो जनता से वोट मांग रहे हैं भारतवाजी आपका स्वागत जो शिमला में हो रहा है विशेश रूप से ट्रैफीक के कारण वहां का एक बहुत बड़ा मुद्दा है और पार्किंग तो यहां का मुद्दा जो है वह आम तौर पर चली रहा है क्योंकि जमीन कम है मर्टि स्टोरी पार्किंग की आश्यक्ता है तो आज तक जितने भी प और वेंक्या नाइडू जी जो समय अर्वन ड्वेल्मेंट मिरिस्टर से मैं उनका बहुत धन्यवाद करता हूं यह उन्होंने थर्ड राउंड में हिमाचल प्रदेश को हमारे आग्रहे पर और हमारी जो है परफॉर्मस जो हमने उसके लिए की उसके कारण स्मार्ट सिटी गोशित्या है तो समार्ट सिटी शिम्ला को बनाएंगे यह वाइदा जनता से कर रहें लेकिन भारतवाजी अगर शिम्ला की जंग देखें तो बड़ी दिल्चस्प है चार प्रत्याशी तीन प्रत्याशी आपके सामने हैं कॉंग्रेस हैं एक कॉंग्रेस के बागी प्रत् संस्टी समय में में 1885 यंसर दोना लगातार शिम्ला में में होता रहा है और उसते कॉने माइक में जब्ले में ओटनाम यह उत्रा हूँ तो मैं जीत करके आया हूँ और इस बार मुझे लगता है कि मैं जीत आसानी सी प्राप्त कर सकता हूँ क्योंकि पिछली बार जब सारा शिमला आठ कंश्वंसीज हैं आठ सीटों मैं से एक सीट मैं जीत करके यहां से आया था तो इस बार तो हमारी जो है वो कंश्वंसी कांगर्स की है जमानती सरकार है नॉन परफॉर्मिंग गवर्मेंट है पार्टी ने चहरा नहीं दिया मुख्यमंद्री पद्गा तो आपको नहीं लगता कि थोड़ा नुकसान रहेगा अगर चहरा दे जेते ज़्यादा फाइदा होता है नहीं देखिए तो पार नहीं दिया उत्तर प्रदेश जैसे बड़े राजे में चेहरा नहीं दिया तो हिमाचल तो बहुत छोटा सा प्रदेश है यहां पर जो है वो मैं समझता हूं के हमारी परफॉर्मेंस के कारण हमारी स्टेट लिटर्शिप की जॉइंट रिस्पॉंसिबिलिटी के कारण और केंदर की मोधी सरकार और मोधी जी के किश्मे के कारण जो है वह हम यहां पर जीतेंगे शिमला में अगर बात करें जो व्यपारी वर्ग है उसका भी अच्छा खासा वोट बाएंगे कहीं जीस्टी नोट बंदी के बाद जीस्टी इसको लेकर भी कुछ नाराजगी व्यप जीस्टी के कारण जो है गलत फहिमियां कुछ लोगों में है क्योंकि अभी तक जो बेनिफिट मिलना चाहिए इंपूर्ट बेनिफिट नितादी वह बहुत ज्यादा लोगों को जो है समझ में नहीं आ रहा है इवन जो सरकारी अधिकारी है वो भी मामने में समझा नहीं प कट आ रही थी वो केंदर सरकार ने दूर कर दिया अब तीन महीने में रिटन भरनी पड़ेगी हिमाचल प्रदेश की एक और समस्या है कि यहां पर जो मिनीमम जो है दस लाग का स्लैब है जिस पर जैस्टी नहीं लगेगा वह बाकी प्रदेशों में 20 लाग है परद्वाज तो इसलमें प्रत्याशियों को भी कड़ी मेहनत यहां पर करनी पड़ते है चुनाव से पहले अनिश्टी तूरूप थे बाकी प्रदेश की महां पर दो गाडियों का उपयोग होता है सब लोग जो हैं घाडियों के खर्चे भी बहुत होते हैं ज्यादा तर गाडियों की खर्चा नहीं है लेकिन पैदल चलना पड़ता है एक घर में हम जाते हैं यह हैं 1995 के बाद यह Tra convertा यह के नोजीर कंपेन होता है ऑफिसीज में सीट टू-सीट कंपएन होता है तो इसली चलना तो पड़ता है और मैं अक्सर जो हैं वो पैदली चलता हूँ और पूरे पांच साल लगातार मैं लोगों से मिलता रहता हूँ चलता रहता हूँ तो इसलिए कोई इस चुनाब के समय ज्यादा चलना बढ़ता है ऐसा मुझे मैसूस नहीं होता है। इसे खत्म होता है या नहीं ये देखने के लिए परिणामोत का इंतजार करना होगा।